Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे PTC India और इनकी सब्सिडरी कंपनी PFC के बारे में, क्योंकि दोनों ही कंपनीज आजकल बहुत ज्यादा न्यूज में हैं, क्योंकि PFC के जो independent directors थे उन्होंने पिछले वीक यानी कि नाइनटीन्थ जनवरी को रिजाइन कर दिया था। तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या आपको PTC India या PFC India के शेयर को लेना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि ये दोनों कंपनीज करती क्या हैं, तो PTC जिसका कि पहले नाम Power Trading Corporation of India था, ये पावर की trading activities में इन्वॉल्व है। ये लॉन्ग टर्म पावर की trading करती है, जो भी लार्ज power projects के द्वारा पावर जनरेट की जाती है उसको ये ट्रेड करती है। उसके अलावा ये short term trading भी करती है, जहां पे भी सप्लाई और डिमांड मिसमैच होता है तो किसी भी चाहे रीजन में हो वो कंट्री के, तो उसकी ये short term trading करती है। जुलाई 2001 से ये पावर की trading कर रहे हैं और ये कोशिश करते हैं कि जो बायर और sellers है पावर के उनको बेस्ट प्राइस में पावर मिल, मिले और इसके अलावा जो भी ये रिसोर्सेज का यूटिलाइजेशन यानी कि पावर का यूटिलाइजेशन है वो ऑप्टिमम वे में हो पाए, ये इनकी कोशिश होती है। इसके अलावा अगर इनके क्लाइंट की बात की जाए तो इनकी जो भी state utilities companies हैं कंट्री में वो इनके क्लाइंट्स हैं। इसके अलावा देश से बाहर भी कुछ पावर utilities company है जैसे कि नेपाल, बांग्लादेश वगैरह में, वो भी इनके क्लाइंट हैं। और अगर इनके शेयर होल्डर्स की बात की जाए तो इसमें जो state run power sector companies हैं जैसे कि NTPC, Power Grid Corporation, Power Finance Corporation और एनएचपीसी मिलके इसमें 16.2% का स्टेक होल्ड करते हैं। और अब अगर बात की जाए PFC की, तो PFC में PTC India का 65% स्टेक है और इस कंपनी को कंपनीज एक्ट 1956 के अंडर इनकॉर्पोरेट किया गया था और ये एक एनबीएफसी की तरह काम करती है। ये systematically important non deposit taking NBFC है, यानी कि सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट मींस कि जिस, uh, जिस भी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन का साइज, असेट साइज 500 करोड़ से ज्यादा होता है उसको सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बोला जाता है। तो ये एक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट एनबीएफसी है जिसको कि क्लासीफाई किया जाता है इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी की तरह आरबीआई के द्वारा, और ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और एनएससी दोनों पे ही लिस्टेड है। और अगर इनके बिजनेस मॉडल की बात की जाए तो ये पार्टनर करती हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में और पावर सेक्टर को सपोर्ट करने में कि कोई भी पावर सेक्टर की अगर फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट होती है तो ये उनको लोन्स प्रोवाइड करती हैं या उनकी फंडिंग की नीड को पूरा करती हैं। इसके अलावा ये कुछ केसेस में जो अदर देन पावर सेक्टर है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हैं जो कि पावर से रिलेटेड नहीं है, उसको भी ये फाइनेंसिंग प्रोवाइड करते हैं।
और अब अगर बात की जाए कि भाई इन कंपनीज में इशू कैसे स्टार्ट हुआ, तो 19 जनवरी यानी कि पिछले वेंसडे को कमलेश शिवजी विकमसे, थॉमस मैथ्यू और संतोष बी नायर जो कि इंडिपेंडेंट डायरेक्ट थे पीएफएस के बोर्ड पे, उन्होंने एक साथ रिजाइन कर दिया और उन्होंने कहा कि कंपनी में गवर्नेंस और कंप्लायंस को लेकर के बहुत सारे लैप्सेस हो रहे हैं जिसकी वजह से ये रिजाइन कर रहे हैं। तीनों ने ही ऑलमोस्ट सिमिलरली वर्डेड रेजिग्नेशन दिया, यानी कि एक ही बात लिखी और सिमिलर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड किए कि भाई कंपनी में गवर्नेंस के इशू हैं इसलिए हम रिजाइन कर रहे हैं। और उन्होंने अपने जो रेजिग्नेशन लेटर है उसमें ये भी बताया कि फॉर्मर ब्यूरोक्रेट जो राकेश केकर जी थे उन्होंने भी पहले मैनेजमेंट को हाईलाइट किया था कि भाई कंपनी में बहुत सारे कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इशू हैं और आपको उनको देखना चाहिए। और ये जो राकेश केकर जी हैं इनका भी जो टेन्योर है पीएफएस में दिसंबर एंड में समाप्त हुआ था। और इसके बाद एक और डेवलपमेंट हुई जबकि 20 जनवरी और सॉरी 21 जनवरी यानी कि फ्राइडे को जो केकर जी हैं वो PTC के जो कि पीएफएस की पेरेंट एंटिटी है उसके भी बोर्ड पे थे और वहां से उन्होंने रिजाइन कर दिया और उन्होंने भी ये मेंशन किया कि यहाँ पे बहुत ज्यादा गवर्नेंस के इशू हो रहे हैं। और अगर PFC की फाइनेंशियल सिचुएशन की बात की जाए तो इनके जो आउटस्टैंडिंग लोन है 30 सितंबर के हिसाब से वो 9,633 करोड़ के हैं, जो कि पिछले साल इनके 11,638 करोड़ थे, तो वहां से कम हुए हैं। और अगर इनकी ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग असेट की बात की जाए तो 821 करोड़ की है, यानी कि 8.52% ऑफ आउटस्टैंडिंग लोन्स। और अब अगर बात की जाए कि भाई जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स ने रिजाइन किया है उन्होंने इश्यूज क्या हाईलाइट किए हैं कि क्या कंपनी में गवर्नेंस रिलेटेड इशू हैं, तो उन्होंने लगभग छह इश्यूज हाईलाइट किए हैं। जैसा कि एक इशू ये है कि जो रत्नेश करके उनका हालांकि सेकंड नेम नहीं बताया गया है, क्या उनके हिसाब से उन्होंने बोला है कि इनकी जो अपॉइंटमेंट हुई थी बोर्ड के द्वारा हुई थी डायरेक्टर फाइनेंस और चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, लेकिन जो करंट मैनेजिंग डायरेक्टर हैं PFC के उन्होंने इनको अलाउ नहीं किया जॉब ज्वाइन करने के लिए और जिस भी डेजिग्नेटेड रोल पे इनको काम करना था उसमें उन्होंने अलाउ नहीं किया। और बोर्ड को एडिक्वेट इंफॉर्मेशन भी नहीं प्रोवाइड की गई कि भाई रत्नेश जी पहले जो उनकी NTPC के साथ अपॉइंटमेंट थी और उसके बाद जो अल्टीमेटली उन्होंने PTC India फाइनेंशियल को छोड़ा, तो उसके लिए जो बोर्ड ने इंफॉर्मेशन मांगी तो वो प्रोवाइड नहीं की गई। इसके अलावा इन्होंने बोला है कि non disclosure of forensic report, जो एक लोन अकाउंट था एनएसएल नागापट्टनम का, उसमें एक फॉरेंसिक रिपोर्ट के नॉन डिस्क्लोजर को लेकर के इन्होंने इशू उठाया है। इन्होंने बोला है कि 125 करोड़ का एक पावर लोन था और वो बोर्ड के पास आया था वन टाइम सेटलमेंट के लिए 17 मार्च 2020 को, और बोर्ड ने मैनेजमेंट को बोला था कि भाई आप इसकी जो सेटलमेंट अमाउंट है उसको रीनेगोशिएट करो। और उसके बाद दिसंबर 2020 में एक फॉरेंसिक रिपोर्ट जो कि पहले अनडिस्क्लोज थी बोर्ड के सामने पेश की गई और बोर्ड ने ये उसके ऊपर ऑब्जेक्शन उठाया कि ये दो साल तक बोर्ड से छुपा के गई थी, छुपा छुपाया गया था इस फॉरेंसिक रिपोर्ट को। तो बोर्ड कमेटी ने मेंशन किया कि यहाँ पे आरबीआई के इंटरवेंशन की जरूरत है और उन्होंने जो वन टाइम सेटलमेंट का मामला है उसको डेफर कर दिया। इसके अलावा उन्होंने unilateral changes in terms of loans का भी मुद्दा उठाया है। उन्होंने कहा है कि एक 150 करोड़ का लोन था रोड प्रोजेक्ट के लिए, जिसमें कि टर्म्स एंड कंडीशन को चेंज किया गया विदाउट बोर्ड्स अप्रूवल, उसमें रीपेमेंट जो टाइमलाइन है उसको चेंज किया गया था। इसके अलावा इन्होंने कुछ गवर्नेंस के इशू उठाए हैं। उन्होंने कहा है कि एक प्रीवियस चेयरमैन ने अगस्त 2021 में काफी सारे कॉर्पोरेट गवर्नेंस की कंसर्न उठाई थी, लेकिन उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया गया। इसके अलावा जो independent director ने इनसे डिटेल मांगी उसको कंप्लीटली इग्नोर कर दिया मैनेजमेंट ने, और या तो उनको इग्नोर कर दिया गया या आधी अधूरी इंफॉर्मेशन उनको प्रोवाइड की गई। हालांकि इसके बाद इन्वेस्टर के डर से जो कंपनी की मैनेजमेंट है उन्होंने कहा है कि जो भी इश्यूज ये हैं ये बोर्ड लेवल पे उठाए गए हैं और जो भी अपडेट होगी वो सभी स्टेक होल्डर्स को कम्युनिकेट की जाएगी। और अब अगर बात की जाए कि भाई PTC और पीएफएस की मैनेजमेंट का इसके बारे में क्या कहना है, तो उन्होंने फ्राइडे यानी कि 21 जनवरी को एक प्रेस ब्रीफ की, ये वर्चुअल मीटिंग थी और इसमें उन्होंने अभी के लिए खारिज किया है कि जो भी independent directors के द्वारा एलिगेशन लगाए गए हैं इसको नहीं मानते हैं, और इवन उन्होंने क्वेश्चन रेज किया है कि भाई जो ये कोऑर्डिनेटेड रेजिग्नेशन किया गया है एक साथ, तो इसके पीछे की इंटेंट क्या है। हालांकि उन्होंने ये बोला है कि एक इंटरनल कमेटी को सेटअप कर दिया गया है जो कि इन्वेस्टिगेट करेगी इन सभी मामलों को, और उसके अलावा उन्होंने कहा है कि वो थर्ड पार्टी इन्वेस्टिगेशन के लिए भी ओपन है। और इन्होंने इस प्रेस ब्रीफ में ये मेंशन किया कि छह इश्यूज थे जो कि independent directors ने हाईलाइट किए थे, जिसमें कि पहला इशू था वो रत्नेश जी की अपॉइंटमेंट को लेकर के था जो होल टाइम डायरेक्टर के रूप में, तो उसके लिए इन्होंने एक थर्ड पार्टी कॉन्स्टिट्यूटेड की थी और उसके बाद उसकी रिपोर्ट सबमिट कर दी गई है। और अभी ये PTC के बोर्ड और अगर जरूरत होगी तो पीएफएस के बोर्ड के पास भी जाएगी, और जब बोर्ड इसको क्लियर कर देगा तो वो ज्यादा डिटेल शेयर कर पाएंगे कि इसमें क्या निकल के आया है। इसके अलावा जो और ऑपरेशनल इशू हैं उसके लिए उन्होंने कहा है कि हमने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट कर दी है जिसको कि तीन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के लेवल के लोग और CFO level officials of PTC उसको हेड करेंगे, और इसकी जो रिपोर्ट है तीस दिन में सबमिट की जाएगी। इसके अलावा वो ये देख रहे हैं कि कोई बोर्ड लेवल कमेटी भी अगर जरूरत है तो वो भी इस इस मुद्दे पे बिठाई जाएगी। इसके अलावा उन्होंने ये भी बोला था, फ्राइडे को ये प्रेस ब्रीफ की गई थी कि सैटरडे यानी कि जो 22 जनवरी है उस दिन एक बोर्ड मीटिंग की जाएगी और उसमें इस मुद्दे को डिस्कस किया जाएगा बोर्ड मेंबर के द्वारा।
और अब सभी लोग इंतजार कर रहे थे कि भाई जो सैटरडे की बोर्ड मीटिंग है उसमें निकल के क्या आता है। जो ये बोर्ड मीटिंग है इसका जो नोटिस है वो 14 जनवरी को भेजा गया था कि भाई 22 जनवरी को बोर्ड मीटिंग होगी, लेकिन independent director ने अपने रेजिग्नेशन में बोला है कि ये बोर्ड मीटिंग इनवैलिड है। एक तो पहले इसका जो नोटिस है वो सभी डायरेक्टर्स को नहीं भेजा गया है और दूसरा इसमें जो एजेंडा है वो कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इशू को इंक्लूड नहीं करता है जो कि उनके द्वारा उठाए गए हैं। तो इस बीच में security and exchange board of India इस मामले में एंट्री लेता है और उन्होंने PTC India फाइनेंशियल सर्विसेज यानी कि पीएफएस के मैनेजमेंट को बोला है कि भाई आप बोर्ड मीटिंग नहीं कर सकते जब तक कि आप कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इशू को एड्रेस नहीं करते। और कंपनी ने ये माना है कि सैटरडे को उनको एक मेल मिली है सेबी के द्वारा और उस उनको इसमें बोर्ड मीटिंग होल्ड करने से मना किया गया है। हालांकि एक सेपरेट डेवलपमेंट में पीएफएस ने सेबी से एग्जेम्पशन मांगी है कि भाई बोर्ड मीटिंग करने दी जाए विदाउट independent director, क्योंकि सभी independent director छोड़ गए हैं तो सेबी के रूल के हिसाब से एटलीस्ट एक independent director होना चाहिए। तो इसकी इन्होंने एग्जेम्पशन मांगी है कि भाई उसके बिना भी हमें बोर्ड मीटिंग कर, करने दी जानी चाहिए। हालांकि उसके ऊपर अभी कोई अपडेट नहीं आया है। और इस बीच में कंपनी ने एक status report reserve bank of India और security and exchange board of India को फ्राइडे को सबमिट करी थी और बताया था कि अभी का स्टेटस क्या है और आगे क्या ये स्टेप लेने वाले हैं। तो ये अभी डेवलपमेंट इन प्रोग्रेस है, अभी इसमें और भी डेवलपमेंट आएंगी, बट इस बीच में अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या इन कंपनीज के शेयर हमें लेने चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर PFC की बात की जाए तो इन्होंने तीन साल में 17% की रिटर्न दी है, पिछले एक साल में सिर्फ पाँच परसेंट से भी कम की रिटर्न है। लेकिन पिछले एक महीने में अगर आप देखेंगे तो इनका शेयर 10% भागा है और वो तब है जबकि पिछले एक वीक में और खासकर थर्सडे को जब से ये न्यूज मीडिया में आई थी तो इनका शेयर बहुत बुरी तरह गिरा था। बट फिर भी पिछले वीक में अगर इन टोटल देखा जाए तो ये लगभग साढ़े पाँच छह परसेंट तक नीचे गिरा है। और अगर इनके फंडामेंटल और पीयर्स एनालिसिस को देखा जाए तो ये एक बहुत ही स्मॉल कैप कंपनी है, 1342 करोड़ इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है, P ratio on the higher side है और रिटर्न ऑन इक्विटी काफी लो है। तो ये कंपनी का शेयर अभी पीछे बहुत भागा था लास्ट एक महीने के अंदर, लेकिन फिर भी इस कंपनी में जैसे कि गवर्नेंस इशू है तो मेरी पर्सनल ओपिनियन में इसको बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए एट दिस पॉइंट जब तक कि चीजें क्लियर नहीं हो जाती। और वहीं अगर बात की जाए PTC India की तो इन्होंने पिछले एक साल में तो 61% की रिटर्न दी है, लेकिन पिछले तीन महीने से इनके शेयर ने काफी डिसअपॉइंट किया है, 29% की नेगेटिव रिटर्न है और पिछले एक वीक में ये भी 14% गिरा है। हालांकि Tickertape के प्रेडिक्टिव एनालिसिस के हिसाब से इसका जो एवरेज टारगेट प्राइस है वो 153 आता है, हायर साइड पे 170 और लोअर साइड पे 147। जो अभी फ्राइडे की क्लोजिंग हुई है वो 94.45 पे हुई है, तो उनके हिसाब से तो इसकी प्राइसिंग बहुत ही अट्रैक्टिव है।
और अगर इनके फंडामेंटल और पीयर्स एनालिसिस को देखा जाए तो ये भी एक स्मॉल कैप कंपनी है, 3000 करोड़ से कम का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। पी रेशो और पीबी रेशो अट्रैक्टिव लगती है, इनके प्राइसिंग यानी कि अट्रैक्टिव है और रिटर्न ऑन इक्विटी भी अच्छी है। बट जब तक कि गवर्नेंस इशू में नॉर्मली क्या होता है कि शेयर बहुत ज्यादा भी गिर सकता है, क्योंकि हो सकता है कि अननोन रीजन और जब तक वो बाहर आए तो येस बैंक का भी ऐसे ही हुआ था कि वो बहुत अच्छे से शेयर चल रहा था, लेकिन जब इश्यूज बाहर आए तो वो बहुत बुरी तरह से गिरा। और अभी पीछे आरबीएल बैंक में भी ये देखा गया। तो मेरी पर्सनल ओपिनियन में तो अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं अपॉर्चुनिटी देख के, तो मुझे लगता है कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस जब तक क्लियर नहीं हो जाती, कुछ क्लैरिटी नहीं आ जाती, तो अवॉइड करना चाहिए। और अगर ऑलरेडी आपके पास शेयर हैं तो मेरे ख्याल से कोई भी मेरी पर्सनल ओपिनियन में इमीडिएटली स्टेप नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी ये काफी गिर चुका है, तो थोड़ी सी क्लैरिटी की वेट करनी चाहिए। और अगर आप प्रॉफिट में आते हैं तो प्रोबेबली अभी के लिए इससे निकलना चाहिए। हालांकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि जो भी व्यूज थे वो मेरे पर्सनल थे। अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात कीजिए, उसके बाद ही कोई भी आप अपना इन्वेस्टमेंट डिसीजन लीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.